हेलो दोस्तों, मैं आपका Ravi Bhardwaj from Ravi skin and hair studio से। मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर आने के लिए धन्यवाद करता हूँ। दोस्तों, मेरा आज का टॉपिक है protein bleach. What is protein bleach? Protein bleach होती क्या है, इसके क्या बेनिफिट होते हैं और इसको कैसे बनाते हैं और इसको कितना टाइम किस स्किन पे लगाना है, ये आज मैं आपको सब कुछ बताऊंगा। दोस्तों, मैं आपको वो चीज़ बताता हूँ जो आप घर पे आसानी से कर सको और उसका कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो। दोस्तों, चलो स्टार्ट करते हैं। नंबर वन पे प्रोटीन ब्लीच के फ़ायदे क्या हैं, प्रोटीन ब्लीच होती क्या है, प्रोटीन ब्लीच के बेनिफिट क्या होते हैं, what is benefit of protein bleach. सबसे पहला नंबर है, जो पहला फ़ायदा है प्रोटीन ब्लीच का, उसका उसका सबसे पहला मेजर फ़ायदा है कि वो स्किन को क्लीन करता है, साफ़ करता है और आपकी स्किन शाइनी हो जाती है। प्रोटीन ब्लीच से आपके स्किन पे जो काले धब्बे पड़े हुए हैं वो धीरे धीरे कम हो जाएंगे। जितना भी कालापन है स्किन पे, टैनिंग है, वो आसानी से निकल जाएगी और इससे बाल बिल्कुल ब्राउन नहीं होते, बाल बिल्कुल सेम रहते हैं क्योंकि ये कोई केमिकल नहीं है। स्किन पर शाइन आती है इससे। एंटी एजिंग के लिए ये बड़ा बेहतर तरीका है। स्किन को मुलायम बनाती है और स्किन को कोई नुकसान नहीं करती। सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि स्किन को कोई नुकसान नहीं करती। नेक्स्ट, प्रोटीन ब्लीच है क्या? यह एक नेचुरल तरीके से तैयार की जाती है। इसको जो जो इसको जैसे हम तैयार करते हैं वो सारी चीज़ें हमारे घर पे ही होती हैं और ये हमें बड़ी आसानी से मिल जाती हैं। प्रोटीन ब्लीच बनाने के लिए हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए दोस्तों, बड़े ध्यान से सुनना, चाहे तो आप इसको लिख के रख लो। हमें इसके लिए क्लींजिंग मिल्क चाहिए, मिल्क पाउडर चाहिए, हाइड्रोजन चाहिए, लैक्टोकलामाइन चाहिए, रोज़ वाटर चाहिए, ग्लिसरीन चाहिए, साथ में थोड़ी सी कॉटन चाहिए, दो बाउल चाहिए छोटे छोटे। दोस्तों, अब जानते हैं हम इसको बनाते कैसे हैं। सबसे पहले आप चेहरे को क्लीजिंग मिल्क से अच्छे तरीके से साफ़ कर लें और उसको जो कॉटन है उसको पेट करें पानी से और अपना फेस क्लीन करें फर्स्टली। उसके बाद हमें बनाना कैसे है, आधा चम्मच हमें हाइड्रोजन लेना है, उसके अंदर दो ड्रॉप लैक्टोकलामाइन के डालने हैं, दो ड्रॉप ग्लिसरीन के डालने हैं और उसको अच्छी तरह मिक्स करना है। थोड़ा थिक होएगा, उसके अंदर थोड़ा सा रोज़ वाटर डालो, थोड़ा सा माइल्ड करो उसको, फिर उसको अपनी स्किन पे अप्लाई करो 10 से 15 मिनट। उसके बाद साफ पानी से धो लो फेस को, और धोने के बाद थोड़ा सा जैसे नॉर्मल स्किन होती है उसके बाद आप एक अच्छा सा मॉइस्चराइज़र स्किन पे अप्लाई कर लो ताकि आपकी स्किन ड्राई ना हो। अब लगाने से पहले आप ये ध्यान रखो कि आपकी स्किन क्या है, कैसी है, और उसके हिसाब से ही आपने स्किन को टाइम देना है, राइट। जिनकी स्किन पे दाने होते हैं, एक्ने होते हैं, उस स्किन पर हम ब्लीच को लगाएंगे पाँच से आठ मिनट। जिनकी स्किन ऑयली है उसकी स्किन पे भी हम लगाएंगे पाँच से आठ मिनट। जिनकी स्किन ड्राई है उनकी स्किन पे हम लगाएंगे दस से पंद्रह मिनट। और जिनकी स्किन नॉर्मल है उसकी उस पर हम दस मिनट लगाएंगे। और जिनकी सेंसिटिव स्किन है उस पर हम बिल्कुल नहीं लगाएंगे, उनको रिएक्ट कर सकती है, रिएक्शन कर सकती है। दोस्तों, मैं यह ट्रीटमेंट आपको बता रहा हूँ, आप इसको अपने क्लाइंट पे भी यूज़ कर सकते हैं, आपके घर पे जितने मेंबर हैं वो इनको यूज़ कर सकते हैं, because इसका कोई साइड इफ़ेक्ट होता ही नहीं। ये बड़ा नेचुरल तरीके से बनती है, वो इसको हम लगा सकते हैं, बार बार लगा सकते हैं, रिपीट कर सकते हैं, ये नुकसान नहीं करती। दोस्तों, अगर मेरा ये ट्रीटमेंट बताया हुआ आपको अच्छा लगता है तो आप मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर ज़रूर करो अपने दोस्तों के साथ। देखो, लाइक तो आप कर सकते हो यार, आपके लिए मैं मेहनत कर रहा हूँ, अपने लिए भी मैं मेहनत कर रहा हूँ, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। धन्यवाद। मैं आपका रवि भारद्वाज।